हेलो बच्चों मैं अर्विन सिंग आपके चहेते चैनल पूछो तो पर जेई मेंस का क्रेश कोर्स का जो आगे का पार्ट है नेक्स वीडियो लेके आया हूँ आपके सामने ठीक है जिसमें हम लोग फ्रिक्शन की बात करेंगे तो स्टार्ट करते हैं ठीक है अर्विन सिंग ठीक पूछो तो हमारे चैनल का नाम है हमारी टीम बहुत एफ़र डाल रही है इसके रिगार्डिंग ठीक कोरोना के कहते हैं केसिस के बाउदू जहे हम लोग रिस्क लेके वीडियो जहे डाल रहे हैं तो आप इतको देखिए देखिए और जहे इसमें कमेंट्स करिए अगर कोई प्रॉब्लम है तो हम लोग आगे भी वीडियो डालेंगे अगर कोई भी स्पेसिफिक आपको लगता है कि टॉपिक बहुत वीक है आपका तो हम लोग इसम्प्लिफाइड वे में उसको जह है आपकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो चलो स्टार्ट करते हैं ठीक है बहुत फेवरिट और चाहिए तापका चैनल पूछो तो पे हम लोग फ्रिक्शन की बाते करते हैं फ्रिक्शन का मतलब क्या होता है फ्रिक्शन देखो है ये बहुत छोटा सा कंसिप्ट फ्रिक्शन लेकिन इस पर कोश्चन्स बहुत ब पार टाइप की चीज है इसका वजन है मान लोग 500 किलो और ये मैं जो कहते हैं कि मेरे घर के सामने एक रोड है वहाँ पे गिर गया है कहीं से आ गया है किसी ने डाल दिया है किसी बदमाश आदमी ने जो है ये पत्तर जो 500 किलो का यहाँ पे छोड़ दिया है अब मुझे अप जोर आजमाईश करके देखते हैं मैंने इस पे इधर की तरफ बहुत ताकर लगाई 100 N की 100 N मतलब 10 kg के वेट के बरावर फोर्स लगाया और ये टस से मस हुआ नहीं अगर ये टस से मस नहीं हुआ तो न्यूटन बाबा को यात करू न्यूटन बाबा ने क्या कहा था कि कोई ऐसा force होगा जो cancel करने के लिए लग रहा होगा तो कोई ने कोई ऐसा force होगा जो cancel करने के लग रहा होगा तो है कौन वो friction friction ने क्या किया 100 Newton लगा दिया और इसको रोक दिया रोको तुमको आगे नहीं बढ़ना है ठीक है अब मैंने का अच्छा एक बार effort डालते हैं मैंने बहुत force लगाए दुबला पदला तो मैं हूँ ही 225 Newton का तब भी ये move नहीं किया तो मतलब friction किता हो गया 125 Newton हो गया बच्चा लोग मैंने का अब मेरे बस की तो बात है नहीं मेरे से नहीं नहीं गाई ठीक है तो मैंने दो चार लोगों को इकठा किया ठीक दो लोगों को इकठा किया और का बेस को move कराओ उन लोगों ने बहुत ताकत लगाई 200 Newton का force लगा दिया तब भी ये हिला नहीं तो friction कितना हो गया 200 Newton कितना हो गया 200 Newton खेल दिखते जाओ अब मैंने कहा जब इन्होंने 200 Newton लगाया था तो मुझे लगा ये थोड़ा वह थिलता है हिल रहा है तो थोड़ी से और ताकत लगाई जाएगी तो शायद ये move कर जाए तो मैंने कहा एक बार effort डालो इन लोगोंने क्या किया 210 Newton का force लगाया और ये सिर्फ जब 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 थिल रहा था मैंने इसको touch किया ठीक है और ये move करने लगा तो 210 Newton पे ये move नहीं कर रहा था तो मतलब friction कितना था 210 Newton ठीक है और मैंने मानलो थोड़ा सा force लगा दिया 210.1 Newton मैंने 0.1 Newton का force लगा और ये move करने लगा ठीक तो इस discussion से अपने को समझ में क्या आ रहा है कि भाईया friction की एक limit friction की एक limit है हमने 100 Newton लगा तो friction ने का अच्छा 100 Newton इतना तो मैंने बस की बात ले और 100 Newton लगा दिया मैंने पीछे की तरफ न move कर वाप होग इसको हमने 125 Newton लगा तो ने का अच्छा यह भी मेरी लिमिट में मेरी जह है लिमिट की के अंदर है तो मैंने फ्रिक्शन 125 Newton का फोक्स लगाया 210 लगाया तो friction थोड़ा खड़ बढ़ाया यह तो मेरी लिमिट के ब्यांट भी जा सकता है लेकिन मेरी लिमिट है 210 Newton की तो उसने अपनी पूरी ताकत लगा कि पीछे इसको रोकने की कोशिश की 210 से जैसे ही थोड़ा सा जादा हुआ तो friction ने का रही मेरी लिमिट के ब्यांट तो जा रहा लेकिन still still ठीक मैं कोशिश करता हूं मैं कोशिश करता हूं इसको रोकने की तो friction कितना लगा 210 Newton मतलब इतने पर भी friction कितना लग रहा होगा 210 Newton का तो इसी इसी नेचर को friction के हम लोग क्या बोलते है self-adjusting मतलब पहली चीज तो friction की एक लिमिट है अगर हमने अगर हमने इसी ब्लॉक पर इस जब पत्थर यहां पर रखा हुआ था ठीक है कोई force नहीं लगाया तो friction कितना लग रहा था 0 क्यों 0 लग रहा था क्यों 0 लग रहा था बहिए अगर friction इदर लगने लगएगा तो यह move कराने लगएगा इसको न तो friction करता क्या है friction एक force होता है तो यह करता क्या है जब भी दो surfaces contact में होती है तो उस contact के कारण एक force लगता है उस contact force का जो surface के along वाला component होता वो friction होता और surface के जो perpendicular वाला component होता वो normal reaction होता है ठीक है क्या मैंने बताया जब भी दो surfaces contact में होंगी ठीक है वैसे भी आजकल contact जादा नहीं maintain रखना है आपको social distance maintain रखनी है किसके कारण, कोरोना कारण, इसका एक फायदा आपको मिला है, time जादा मिला है, जिससे आप अपनी तयारी अच्छी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन घर पे ही रहके करिए, मोधी जी ने कल जनता कर फ्यू की बात किया है, तो कल आप जितना ज्यादा ज्याद रहें, घर पे ही रहें, बाहर ना निकलिए, लोग मित्रों से, अपने दोस्तों से न मिलिए, हमारे चैनल पे वीडियोज देखते रहें, हम अच्छे अच्छे वीडियो ले आएंगे, जिससे आपके सारे concepts clear होते जाएंगे, ठीक है, तो हम लोग आगे बात करते हैं, ठीक तो इसी को मैं ऐसे लिखता हूँ, friction की एक range है, 0, 0 से लेकर, μू, s, n तक, ठीक, ये static friction की बात हो रही है, दो तरह के friction होते हैं, static और kinetic, ठीक है, तो friction के बारे मैंने आपको बताया क्या, जब भी दो surfaces contact में होती है, तो एक knit contact force लगता है, ठीक है, contact force का जो surface के along component होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, friction और surface के perpendicular जो component होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, normal reaction, या tangential जो component होता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, friction, ठीक है, तो smooth surfaces में ये friction नहीं लगता है, smooth surfaces में ये friction नहीं लगता है, तो सिर प्रिक्षिन की वैल्यू की static friction क्या होता है self adjusting होता है इसकी वैल्यू 0 से लेके म्यूव स एन तक होती है एन समझ में आ रहा है यह एन समझ में आ रहा है न इस normal reaction म्यूव स क्या है coefficient of static friction यह surfaces जो contact में उनकी nature के उपर depend करता है जैसे एक smooth surface है उस पर अगर किसी चीज को move कराना तो frixion स्टाटिक friction स्टाटिक friction की एक range होती है ठीक है self-adjusting nature का होता है self-adjusting nature का होता है इसकी value 0 से लेके mu s into n अन तक होती है mu s क्या होता है coefficient of static friction और mu n क्या होता है normal reaction होता है यही concept है और जो kinetic friction होता है अगर friction के kinetic value की बात की जाए की value fix होती है Mew K into N ठीक kinetic friction self-adjusting नहीं होता है static friction self-adjusting होता है kinetic friction क्या होता है आपका fix value होती है Mew K into N मतलब यब यह move करनے लगा तो friction की value fix हो गई Kinetic friction की value हमेशा क्या होती है Mew K into N Mew K क्या है或者 coefficient of kinetic friction Normal reaction static friction is self-adjusting in nature ठीक OR किसी भी rough surface प्र और अगर किसी object को आपको move कराना है तो इस force से तोड़ाँ साथ जादा force लगाना पड़ेगा तो move करना शुरू करेगा move करने के बाद क्या लगए कानेटिक friction इसी से related एक graph होता है तुम लोगों ने खुब बच्पने पड़ा है friction और applied force की अगर बात की जाए तो पहले linearly बढ़ता है फिर यह ऐसे हो जाता है यह जो maximum value होती है क्या होती है mu s into n होती है और इसके बाद यह जो constant value होती है क्या होती है mu k into n होती है ठीक है clear एचीज अब हम इनको questions में implement कैसे करेंगे main बात यह है question में implement कैसे करेंगे तो देखते हैं questions हम लोग कैसे solve करेंगे पहले मैं एकदम आसान type का question solve करवाता हूँ तुम लोग को ठीक है मान लो कि आपसे कहा गया कि यह एक system दे रखा है यह है मान लो m1 और यह है m2 यहाँ coefficient of friction क्या है mu तो आपसे कहा जा रहा है m1 की वो minimum value बताओ कि यह move करने लगे जब कुछ न दे रखा हो तो mu s और mu k same होते है ठीक है अगर आपसे कहा गया कि मान लो यह mu s दे रखा है और mu की अलग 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 दे रखा है तो जब kinetic का use करोगे मतलब object जब move करने लगेगा तो mu k का use कर लेना जब तक वो रुका रहेगा तो mu s का use कर लेना कुछ नई mention है एक ही mu की value दे रखिए तो वही mu s होगा वही mu k होगा usually mu k की value थोड़ी सी कम होती है ठीक है ठीक है चलो आगे बात करते है तो इसको move कराना है इसको move कराने के लिए force कौन लगेगा tension इसका अगर free body diagram बनाओ तो इधर क्या लगेगा tension और रोकेगा कौन friction तो जैसे जैसे इसका weight बढ़ाओगे तो tension रस्षी में बढ़ता जाएगा tension रस्षी में बढ़ता जाएगा मान लो कि भाई यह अभी भी रुका हुआ है तो tension और mg बढ़ाबर होगा अगर इसका free body diagram बनाओ तो इस पे m1g नीचे की तरफ लग रहा है और tension t उपर की तरफ लग रहा है तो t is equal to क्या है m1g तो t किसके बढ़ाबर होगा m1g की अब जैसे जैसे m1 बनाते जाओगे वैसे वैसे t क्या होगा बढ़ता जाएगा जब तक इसकी value mu s into n से कम या add max s के बढ़ाबर जैसे बढ़ाबर होगा तो add the verge of motion आ जाएगा तो जब तक ये relation true है तब तक ये move नहीं करने देगा इसको तो अगर यहां से हम m1 की value निकालें तो m1 की value क्या हो जाएगी is less than or equal to mu s n upon g ठीक है तो n क्या है इसके लिए m2g नीचे की तरफ लग रहा था और normal reaction उपर की तरफ इस direction में कोई motion हो नहीं रही है तो normal reaction क्या हो जाएगा m2g के बराबर हो जाएगा नॉर्मल reaction जब भी निकालना हो तो जो भी contact surface है उसके perpendicular वाल direction में जितने भी forces लग रहा है उनको balance करा दो उनको balance करा दो तो उनमें normal reaction मिल जाएगा ठीक है तो इस case में value क्या आगई है आपकी m1 should be less than or equal to mu s into m2g upon g g ने g को मार दिया m1 is less than or equal to चलो आगे बात करते है मान लो चलो next slide पर solve करेंगे हम लोग मान लो आप से कहा गया कि ये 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 दो block का system है मान लो इसका mass है m1 इसका mass है m2 इस पे लग रहा है force f ये वाली surface है smooth ठीक इनके बीच में friction है mu तो actually में होगा क्या अगर ये experiment तुम करो एक block के उपर दूसरा block रखो नीचे वाले force लगाओ बहुत तेजी से अगर उसको खीज दोगे तो नीचे वाला block आगया जाता है और वो नीचे दडाम से गर जाता है ठीक है और दीरे दीरे अगर पकड़के खीचो तो हो सकता है दोनों block से एक साथ move करें ठीक तो आप से दो तीन चीज़ें पूछी जा रही है कि इस force की वो minimum value बताओ M2, M1 के उपर slide करना शुरू करते M2, M1 के उपर slide करना शुरू करते तो एक यहाँ पर जो misconception लोगों के अंदर होता है इस question के तो हम वो भी सीख सकते है लोग कहते हैं कि हमेशा friction जो होता है motion का oppose करता है हमेशा motion का oppose नहीं करता है motion को support भी करता है जैसे अगर मान लोग कि दोनों एक साथ move करना है दोनों का acceleration same है तो दोनों का acceleration same है तो A is equal to क्या होगा F upon M1 plus M2 यह acceleration होगा acceleration है यह समझ में आ रहा है M2 के पास acceleration कहां से आया तो देखो जब M1 आगे जाएगा तो अगर इस पे खड़े को observe करो कि तो पीछे जाने की tendency रखेगा ना तो पीछे जाने की tendency रखेगा तो M2 का अगर चलो पहले M1 का free boy diagram बना रहते हैं यह force लग रहा है F तो इस पे जो friction होगा वो लगेगा इधर की तरफ ठीक यह लगेगा friction यह है M1 का free boy diagram और अगर M2 का free boy diagram बनाओ तो इस पे एक लौता जो है friction ही इधर की तरफ लगेगा और forces तो लगेंगे यह M2 और normal reaction यह friction ही इसको आगे की तरफ बढ़ा रहा है ठीक है और यह वाला friction और यह वाला friction बराबर होगा Newton वाबा का तीसरा नियम every action has equal and opposite reaction ठीक है clear a cheese तो अगर acceleration दोनों का यह है तो जैसे जैसे यह देखो force F बढ़ा होगे वैसे वैसे acceleration क्या होगा बढ़ेगा न और acceleration इसको प्रवाइट कौन कर रहा है friction तो इसको अगर friction प्रवाइट कर रहा है तो friction की एक limited भाई उसके beyond यह acceleration नहीं प्रवाइट कर पाएगा तो अगर हम बात करें कि जब तक जब तक इसका इसको जो force की acceleration की requirement है मतलब M2 into F upon M1 plus M2 ठीक है this is less than less than or equal to maximum value of static friction M2 into G जब तक ऐसा है तब तक यह और M2 और M1 साथ में move करेंगे देखो किया क्या मैंने confuse मत हो फिर से बताता हूं पुरा ध्यान समझो ठीक है है क्या आप force लगा रहा है इस पे तो इसको move करना चाहिए अब इसके साथ साथ M2 भी move कर रहा है और इसको उपर slide नहीं कर रहा है sliding नहीं हो रही है तो sliding नहीं हो रही है तो दोनों का acceleration अगर same है तो M2 को acceleration प्रवाइड करने के एक लौता force लग रहा है friction ठीक है friction के लगा और कोई force ही नहीं है जो इसको जाए कहते है move करा सके ठीक तो अब हमने net acceleration निकाल लिया A is equal to F by M1 plus M2 यहीं acceleration इसका भी होगा क्या होगा M2 F upon M1 plus M2 ठीक है तो इस पे लगने वाला force मिल गया अपने को अब यह जैसे जैसे यह force बढ़ाते जाओगे तो यह acceleration क्या होगा बढ़ता जाएगा यह acceleration बढ़ता जाएगा तो इस पे जो required force होगा दोनों को साथ move कराने के लिए वो भी बढ़ता जाएगा वो force मिल कहां से रा है वो force मिल रहा है friction से कहां से मिल रहा है friction से तो friction की तो एक limit है न भाई अगर उसके beyond जाओगे तो M2 M1 के उपर slide करना शुरू कर देगा ठीक है तो इसलिए एक condition लिखी है मैंने M2 ने M2 को मार दिया तो F is less than or equal to mu S into M1 plus M2 M2 into G ठीक है यह condition आ गई ठीक यह condition आ गई तो अगर F की maximum value पूछी जाए तो F की maximum value क्या हो जाएगी जब तक दोनों blocks साथ में move करेंगे तो क्या हो जाएगा mu S M1 plus M2 into G याद करने की जरूद नहीं है एक question के थरू हम एक data के थरू इसको solve करते हैं तो और थोड़ा समझ में आएगा तुम लोग को तो एक data के थरू अगर solve करते हैं मान लो मैंने कहा कि यह है 10 kg का यह है 5 kg का और इस पे force लग रहा है 100 N और mu S जो है मान लो 0.5 है ठीक है यह यह दे रखा है अब कहा क्या जा रहा है कि बताओ बहिए दोनों का acceleration क्या होगा तो दोनों का acceleration क्या होगा तो हम दोनों का combined acceleration निकाल लेते हैं दोनों का combined acceleration निकाल लेते हैं combined acceleration क्या होगा 100 divided by 15 ठीक है तो 100 divided by 15 मतलब कितना हो गया 105 से divide करो तो 20 by 3 meter per second square ठीक यह आपने निकाल लिया अब जो 5 kg वाला ब्लॉक है उसके उपर ध्यान दो 5 kg वाले ब्लॉक को इधर कौन मूव कर आ रहा है फ्रिक्शन तो फ्रिक्शन इस इक्वल टू M2 इन्टू A ठीक है या 5 इन्टू A लिख लेते हैं ज्यादा सही रहेगा तो 5 इन्टू A एक इतना है फ्रिक्शन इस इक्वल टू 5 इन्टू A कितना है 20 बाइ 3 तो यह हो गया 100 बाइ 3 अब फ्रिक्शन की maximum value क्या हो सकती अगर यह फ्रिक्शन की range में होगा तो यह provide कर पाएगा इतना अगर फ्रिक्शन की range की beyond चला गया तो यह निपट जाएगा तो फ्रिक्शन की maximum value है वो क्या है मू S इन्टू N ठीक है मू S कितना दे रखा है मू S दे रखा है 0.5 इन्टू N कितना होगा 50 चास M2 जी की बात कर रहे है ना तो कितना हो गया 25 न्यूटन अब 25 न्यूटन और 100 बाई 3 तीक 100 बाई 3 मतलब यह कितना आएगा 33.33 न्यूटन ऐसे ही तो कुछ आएगा ना फ्रिक्शन इतना ही प्रोवाइड कर सकता है और दोनों को साथ मूग करने के लिए इतना इतना फोर्स चाहिए तो कहां से फ्रिक्शन दे पाएगा तो फ्रिक्शन दे नहीं पाएगा तो मतलब 5 kg वाला जो ब्लॉक है वो 10 kg के उपर क्या या अभी हमने जो रिजर्ड निकाला था वो f की maximum value क्या थी? mu of m1 plus m2 into g तो mu के इतना दे रखा है? mu दे रखा है 0.5 दोनों का addition निकालो 10.5 15 into 10 ठीक है? तो इससे भी निकालो के तो चीज़े क्या आएंगी? same आएंगी. clear है चीज? तो आगे हम लोग बात करते हैं अब अग हमारे acceleration अलग-अलग है तो निकाल लेते हैं एक बार चेक कर लेना calculation में कोई mistake न हो बच्चा लोग ठीक है? बागी concept तो यही है क्योंकि calculation मेरी बहुत weak है तो अब अगर acceleration अलग-अलग है दोनों का free boy diagram मना के दोनों का acceleration निकाल लेते हैं यह कौन से बड़ी बात भाई? ठीक? clear करते हैं इंक्लाइन प्लेन पे भी कुछ discussion कर लेते हैं मान लोग कहा गया कि जगे कहते हैं यह एक इंक्लाइन प्लेन है यह इंक्लाइन प्लेन है थीटा है इसमें एक टम तुम लोगोंने पढ़ा था angle of repose एंगल of repose क्या ओधा था वह एंगल जिस पे किसी इंक्लाइन प्लेन पे रखावा ब्लोग जड़ स्लाइट करने की condition में पहुँच जाता है tan theta is equal to mu s ठीक है यह हमने पढ़ा था ठीक तो आगे बात करते हैं मान लो की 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 यह है 5 kg का इस पे दर की तरफ force लग रहा है 50 newton theta दे रखा है 30 degree और mu s दे रखा है 0.5 इसका acceleration निकाल ना है मान लो ठीक है तो इस तरह के सवाल में friction को include करने से पहले मान लो कि यह smooth surface है क्या है smooth surface है तो यह किधर move करेगा यह आपको देखना होगा क्योंको friction क्या करता है sliding या sliding की tendency का oppose करता है जिदर भी slide करने की tendency होगी उसके opposite लगेगा तो slide करने की tendency को decide करने के लिए आपको यह देखना पड़ेगा कि इस पे और कौन-कौन से forces लग रहे हैं तो इसका अगर मैं free body diagram बनाऊं तो free body diagram बनाया तो यह आया 50 Newton तो लगी रहा है mg के दो component हुआ करते थे मैं directly लिख दे रहा हूँ mg sin theta एक इधर आता था और इधर क्या आता था mg cos theta और यह क्या लग गया normal reaction ठीक है तो अगर दिहान से देखो तो अगर यह 50 Newton वाला mg sin theta से जादा होगा तो ऊपर जाने की tendency होगी तो friction की तर लगेगा नीचे की तरफ और अगर mg sin theta की value 50 Newton से जादा होगी तो नीचे की तरफ sliding की tendency होगी तो friction की तर लगेगा ऊपर की तरफ यह decide करना आना चाहिए इसलिए मैंने क्या कहा कि इस तरह के सवाल में सबसे पहले तुम करोगे क्या मान लो कि smooth surface है smooth surface है और smooth surface से decide करो कि किदर की तरफ इसकी sliding की tendency है उसी के साफ से friction का direction adjust होगा ठीक है friction एक फरिष्टा type से होता है जो कमजोर होता है उसको support करने की कोशिश करता है इस तरीके से friction होता है ठीक है तो देखने है mg sin theta भी हम calculate कर लेते हैं सब तो दही रखा है 5 into 10 into sin 31 by 2 5 किता हो गया 25 newton तो वह 25 newton लग रहा है और उदर force किदर लग रहा है 50 newton ठीक तो अगर हम लोग बात करें तो friction किदर लगेगा इस पे इदर लगा 50 newton और इस पे इदर लगा 25 newton तो friction भाई साफ क्या करेंगे इसको जो है इदर की तरफ रोकने की कोशिश करेंगे अब मुद्दे की बात आती है यह move करेगा कि नहीं करेगा तो move यह तभी करेगा जब यह 50 newton ठीक है ठीक एड़ वर्ज अफ मोशन होगा जब यह 50 newton is equal to क्या होगा 25 प्लस friction की maximum value mu s into n and इस case में क्या होता है mu s n होता है mg cos theta तो mg cos theta यहां से निकाल लो यह तो था 50 into root 3 by 2 तो 25 root 3 25 root 3 तो यह आ गया 25 plus mu s कितना था mu s था 0.5 तो 0.5 into 25 into root 3 ऐसा कुछ अगर होगा मतलब अगर ऐसा होगा तो यह add the verge of motion होगा मतलब इन दोनों को अपने को क्या करना है compare करना equal to का sign न लगा हो यार ने तुझे तुम लोग गदर मचा दोगे ठीक तो अगर ऐसा कुछ होगा यह हमने यह value निकाली और यह जो है इससे जादा अगर यह होगा तब यह move करेगा otherwise move नहीं करेगा तो यह 25 इंटू 0.5 12.5 25 प्लस 12.5 इंटू 1.7 माल लेते हैं ठीक है तो 1.7 करोगे तो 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 25 प्लस 17.5 85 8 724 62 और दो चार सत्त्र एकम सत्रा और चार एक्किस तो दो प्ट प्र दिस्मल अब देखो यह कित्त आ रहा है यह आ रहा है तुम्हारा तो यह ब्लॉक ऊपर की तरफ move करेगा अगर acceleration निकालना होगा तो acceleration कैसे निकालोगे 50 minus जो भी यह value आई है 46.25 is equal to 5A इससे acceleration मिल जाएगा मुद्दे की बात समझ मैं आई कि नहीं तो को मुद्दे की बात क्या है अगर इस तरह का सवाल पूछा जाएगा तो सबसे पहला काम क्या करना है सर्फिस को स्मूथ मान लो स्मूथ मान के देखो इसकी पहले slide करने की tendency किदर है slide करने की tendency जिधर होगी उसके opposite जो है friction लगेगा मतलब उसको यह support करेगा या तो mg sin theta को support करता या 50 newton का जो force लग रहा था उसको support करता तो यहां पर हमने देखा mg sin theta की value 25 newton mg sin theta कमजोर पढ़ रहा था friction कह रहा था मैं तुमारी मदद करूँगा 50 newton जह के कहते हैं बहुत ताक्तवर इंसान है वो तुमारे उपर जल्म कर रहा है तो मैं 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 तुमारी मदद करूँगा because I am an angel मैं फरिष्टा हूँ तो अब अगर दोनों मतलब mg sin theta और friction दोनों मिलके अगर 50 newton जादा होंगे उसमें friction क्या है friction की maximum value तो जो है इसको रोक लेंगे अगर दोनों मिलके भी 50 newton से कम हुए तो 50 newton जीती जाएगा न भाई ताकतवर जो होता है वो तो जीतता ही है तो friction चाहता क्या है friction चाहता है कि जो दो surfaces है उनके बीच में कोई relative motion न हो ठीक दो surfaces को अलग नहीं उने देना चाहता है मतलब friction दो प्रेमियों को अलग नहीं होने देना चाहता है ऐसा मानलो अपनी पूरी ताकत जो है जो पुराने वाला काम करता है वो कौन करता है फ्रिक्शन करता है ठीक है clear a cheese सबको चलो फिर आगे चलते हैं इकात question मैं इसी पर आपको और करा देता हूँ और कैसे questions होते हैं कुछ concept इतना ही है याद concept जोगे अगर सीख गए तो question solve करोगे और question solve करो अगर कोई question solve नहीं होता है comment section में आप mention करो मैं question solve करके आपको जहें उन पे वीडियोज भी में बनागे पे upload कर दूँगा ठीक है तो आप question solve करो जितने questions कर सकते हो अब तो आपके पास time भी आ गया है time मिल जाएगा आप लोग को ठीक ठाक ठीक है तो हम लोग चलो एक question और मैं करा जिता हूँ मानलो आपसे कहा गया की आसान सा सवाल है कोई difficult नहीं है मानलो ये एक turn table थी diagram यार मैं बना नहीं पाऊंगा ये turn table जोए ऐसे omega से rotate कर रही थी कैसे omega से rotate कर रही थी बहुत आसान टाइब का सवाल है कोई difficult नहीं है और जो है कि कहते हैं कि यहां पे एक यह block रखा हुआ था आपसे कहा जा रहा है यह आर डिस्टिंस पर रखा हुआ है इनके इस टेबल और ब्लॉक के बीच में जो कोफिशेंट और फ्रिक्शन है वो म्यू है तो आप से कहा जा रहा है कि maximum होई का बताओ जब तक कि यह slide ना करें condition save है तो ऐसे रखा हुआ इसको गोल-गोल घुमा रहे हो तो क्या-क्या forces लग नहीं उसके opposite लगेगा friction तो अगर बहुत तेजी से अगर भागेगा घूमेगा तो इस ब्लॉक की slide करने की tendency किदर होती है बाहर की तरफ centrifugal force बचवन पढ़ा था ठीक है तो अगर slide करने की tendency इसकी बाहर की तरफ है तो friction अंदर की तरफ इसको force लगा के रोकेगा तो मतलब एक तरीकेश देगा है तो इसको एक अंदर की तरफ ये गोल गोले से सरकल मूव कर रहा है तो इसको एक centripetal force चाहिए centripetal force क्या होता है mr omega square ये कौन प्रवाइड कर रहा है friction तो जैसे जैसे omega बढ़ाओगे तो ये requirement बढ़ती जाएगी तो friction भी बढ़ेगा लेकिन friction की एक limit है beyond वो अपनी values नहीं बढ़ा सकता है friction की एक limit है उस limit के beyond ये अपनी values को बढ़ा नहीं सकता है तो जब तक mr omega square is less than or equal to mu s into n मतलब mg तो mm cancel हो गया तो omega square is less than or equal to mu s g upon r तो omega अगर लिखोगे तो omega क्या होगा omega अगर लिखोगे तो square root के अंदर लिख दोगे जब तक ऐसा होगा तब तक ये slide नहीं करेगा ठीक है ऐसे बहुत n number of questions बन सकते है friction का basic concept से भी है banking of root पढ़ी थी हम लोगों ने ठीक है उसमें maximum और minimum velocity की बात की थी तो n number of questions बन सकते है basic friction का आपको अपने दिमाग में रखना है basic friction का ये है कि जैसे चलो एक सवाल और करवाज तो मुणा famous question है ये बाई साब है यहाँ पे एक ब्लॉक रखा हुआ है ठीक है ये एक ब्लॉक रखा हुआ है ये acceleration से इधर जा रहा है तो बताओ maximum acceleration जब तक ये ठीक है ये नीचे slide न करे या A की वो value जब तक ये slide न करे तो इसको slide कौन कराएगा mg अपोज कौन करेगा friction तो जब तक mg is less than or equal to maximum value of friction मतलब mu s into n तो तब तक मतलब तब तक जो है कहते है ये slide नहीं करेगा अब n यहाँ पे निकालना बड़ी चीज है बड़ी चीज क्या है एन जो है देखो इस पे normal reaction इदर की तरफ लग रहा है ना और ground से देखोगे तो ये भी तो block के साथ x relation से इदर जाता वह दिखाई देगा ना तो n is equal to क्या हो गया ma तो मतलब mg is less than or equal to mu s into ma तो तब तक है ये relation hold करता है ये नीचे slide नहीं करेगा जहां ये relation करबड़ हो गया तो ये slide करना नीचे की तरफ शुरू कर देगा ठीक है clear edge ची सबको sure ना तो आपको friction का basic दिमाग में रखना है basic से कितना भी complicated question हो वो solve हो जाएगा हमने 2 block की बात की थी 4 block रख लो ठीक हमने ये square लिया एक जो है केते हैं ऐसे कौन type से ले लो यहां एक block है ये कौन जो है केते हैं ऐसे rotate कर रहा है कुछ भी दिमाग में क्या रखना है अगर rough surface है ठीक तो friction जो sliding की tendency होगी उसके opposite लगेगा ये आपको अपने दिमाग में रखना ही रखना है और friction के दो values होती है static friction होता है और kinetic friction होता है है इतना ही concept, अब यह हम circular motion में भी गुमा दें, ठीक है, हर जगे हम इसको use कर सकते हैं, number of questions बन सकते हैं, basic इतना ही है, free body diagram आपको बनाना आना चाहिए, sliding की tendency देखना आना चाहिए, उसके इसाफ से friction calculate करना आना चाहिए, ठीक है, है इतना ही, इसके beyond और कुछ नहीं है, otherwise हम जो है उसपे एक video upload करेंगे, ठीक है, तो बच्चा लोग friction पे हम लोग अपनी कानी खतम करते हैं, next हम लोग आगे lecture लेके आएंगे, ठीक है, तब तक आप घर पे रहो, safe रहो, घर पे रहना जरूरी है, safe रहना जरूरी है, घर से बाहर न निकलिए, जब तक की सबसे जादा अर्जनसी ना हो, मतलब घर के बाहर निकले बिना काम नहीं हो रहा है, तभी घर से बाहर निकलिए, otherwise घर से बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है, safe रहिए, ठीक है, अगले कल की जाहतक की बात है, तो कल तो जाए मोदी जी ने वोला ये जनता करफू के लिए, तो जनता रखिएगा, ठीक है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, देखिए, जो भी प्रॉब्लम है, उस पे आप कमेंट करिए, हम लोग आगे इसको मेंचन करेंगे, ठीक है, तो नेक्स लेक्चर में हम लोग फिर मिलेंगे, जो भी टॉपिक होगा उसके रिगार्डिंग, चलि नेक्स क्लास मिलते हैं, तैंक यू